दोस्तों, Rail Kaushal Vikas Yojana भारत सरकार द्वारा चलाई जाने वाली एक शॉर्ट ट्रेनिंग पीरियड होती है। ये मात्र और मात्र 18 दिन का ट्रेनिंग पीरियड होती है। इसमें जो छात्र चाहते हैं मनचाहा ट्रेड में ट्रेनिंग लेना, वो ट्रेनिंग को ले पाएंगे। ट्रेनिंग पीरियड ख़त्म होने के बाद आपको यहाँ पे इसके रिगार्डिंग टूल्स भी दी जाती है और सर्टिफिकेट मिलता है। इस सर्टिफिकेट का उपयोग आप रेलवे में अगर फॉर्म को डालते हैं तो काफ़ी सारे बेनिफिट मिलते हैं। तो कैसे इस ट्रेनिंग पीरियड को आप कंप्लीट करेंगे? अगर आपकी न्यूनतम योग्यता 10वीं पास है तो इसके लिए आवेदन, हम आपको ए टू जेड जानकारी बताएंगे इस योजना के बारे में और इस कोर्स के बारे में। आपसे रिक्वेस्ट है video को अंत तक देखिए ताकि पूरी प्रॉपर जानकारी आपको समझ में आ पाए। Video अगर आपको पसंद आए तो लाइक ज़रूर करें, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब कर ले। आने वाले जो भी video की नोटिफिकेशन होगी वो आपको मिल पाएगी। और video को अपने दोस्तों में भी शेयर कर दें ताकि जो भी कैंडिडेट चाहते हैं इस शॉर्ट ट्रेनिंग पीरियड को करना तो वो घर बैठे इसके लिए रजिस्ट्रेशन कर कर इस कोर्स को कंप्लीट कर पाए।
इस ट्रेनिंग को करने के लिए सबसे पहले अपने मोबाइल या लैपटॉप में जो भी ब्राउज़र है उसे ओपन करें, गूगल में सर्च करें online update S T M dot in. आप इस Website पे आएंगे और यहाँ पर लेटेस्ट जॉब वाले सेक्शन में देखेंगे RKVY registration 2023 मिलेगा। हो सकता है कुछ दिन बाद ये video देखे तो ये लेख आपको नीचे आ जाएगी। यहाँ पर सर्च का जो बॉक्स मिलता है जिसमें आपको लिखना है RKVY लिखकर आप सर्च करेंगे तो ये आर्टिकल आपको मिल जाएगा, जिसको आपको ओपन कर लेना है, जहाँ पर हर एक जानकारी इस ट्रेनिंग के बारे में समझाई गई है जिसको आप समझ सकते हैं। आवेदन करने की जो तिथि है 7 तारीख से स्टार्ट हो चुकी है, यानी आज से है, जिसका अंतिम तिथि 20 तारीख तक है। जो भी उम्मीदवार केवल 10वीं पास है, जिनका उम्र 18 से 35 वर्ष है, वो इसके लिए आवेदन कर सकते हैं। इसके लिए किसी भी प्रकार की कोई एप्लीकेशन फ़ी नहीं लगेगी। डॉक्यूमेंट क्या लगेगा और इससे जुड़ी सारी जानकारी के रिगार्डिंग हमने एक video बनाया है, जैसे Rail Kaushal Vikas Yojana क्या है, इस कोर्स को करने के बाद आपको क्या लाभ मिलेंगे, सिलेक्शन प्रोसेस कैसे होता है, जॉब कहाँ मिलेगी, इसका क्या उद्देश्य है, वो सारी जानकारी आपको इस video में मिल जाएगी। तो जिसको भी देखकर आप सारी जानकारी को समझ सकते हैं। इसमें सिलेक्शन प्रोसेस कैसे होता है उसकी जानकारी समझिए। जैसे अगर मान लीजिए आप इसमें ऑनलाइन आवेदन करते हैं तो आपका जो भी मार्क्स होता है जो टेंथ का, उसके अनुसार यहाँ पर सिलेक्शन लिस्ट बनाई जाती है। इसमें जो कैंडिडेट शॉर्ट लिस्टेड किए जाते हैं उनको 18 दिनों का शॉर्ट टर्म ट्रेनिंग दी जाती है, जो बिल्कुल निःशुल्क होता है। ट्रेनिंग पीरियड को पूरा करने के बाद आपको सरकार द्वारा एक सर्टिफिकेट, जो भी ट्रेड में आप इस ट्रेनिंग को करेंगे, और उसके अलावा यहाँ पर जो ये सर्टिफिकेट मिलेगा जिससे रेलवे के जो फॉर्म आते हैं जिसमें कई सारे आपको बेनिफिट भी देखने को मिल सकता है। तो आवेदन करने के लिए आपको नीचे आ जानी है, इंपॉर्टेंट लिंक वाले सेक्शन में ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन का लिंक आपको उपलब्ध करा दी गई। डायरेक्ट आप इस पर क्लिक करेंगे तो ये आपको रिडायरेक्ट करेगा इनके जो ऑफिशियल Website है Rail Kaushal Vikas Yojana का, जिस पर यहाँ पर ऊपर में देखेंगे एक नोटिफिकेशन चल रहा है, जो अभी फ़िलहाल ये जो बैच शुरू किया गया ये 17वीं बैच फरवरी 2023 में स्टार्ट होगी, जिसके लिए आवेदन प्रक्रिया स्टार्ट हो चुकी है।
आवेदन करने के लिए इसी Website पे नीचे आएंगे, एक ऑप्शन मिलेगा अप्लाई हेयर, जिस पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद आपके सामने यहाँ पर देखेंगे नोटिफिकेशन नंबर आपको सबसे पहले चुन लेनी है। तो 7 जनवरी 2023 वाला जो नोटिफिकेशन अभी निकाला गया है जिसको चुनेंगे। आप जिस भी राज्य से इसमें ट्रेनिंग लेना चाहते हैं अपने राज्य को चुनेंगे और उस राज्य के अकॉर्डिंग जितने सारे इंस्टीट्यूट बनाए गए होंगे जहां पर शॉर्ट टर्म ट्रेनिंग दी जाएगी जो आप यहां से चुन सकते हैं। उसके बाद यहां पर सर्च करेंगे तो वहां पर आप देख पाएंगे कि कौन-कौन से ट्रेड अवेलेबल है आपके ट्रेनिंग के लिए। जहां अगर अवेलेबल होगा तो दिखाई देगा। बहुत सारे ऐसे ट्रेनिंग सेंटर है जहां पर अभी कोर्स नहीं प्रारंभ किए गए होंगे, तो आपको चेंज करके आपको खुद से ही यहां पर देखना होगा। जैसे यहां पर आप देख रहे हैं वेल्डिंग का है, मैकेनिस्ट का है। उसके अलावा अगर कोई और आप यहां से चुनते हैं, कटिहार का ये है, तो यहां पर देखेंगे एसी मैकेनिक का है। तो अलग-अलग जो सेंटर है, अलग-अलग सेंटर पे अलग-अलग ट्रेनिंग आपको चलाई जाती है, वो आप अपने अकॉर्डिंग यहाँ से चुनना होगा। अब इसके लिए आवेदन कैसे करना, तो नीचे जब आप आएंगे एक ऑप्शन आपको मिलता है ऑलरेडी have account, यानी जो कैंडिडेट पहले से ही इसके लिए आईडी बना चुके हैं तो डायरेक्ट आप साइन इन कर सकते हैं आईडी पासवर्ड को डालकर। कोई कैंडिडेट अगर आप नए हैं, आप इसमें रजिस्ट्रेशन करना चाहते हैं तो आप नए सिरे से रजिस्ट्रेशन करेंगे, जिसके लिए एक ऑप्शन मिलता है साइन अप का, जिस पर क्लिक करेंगे, जहां पर आवेदन फॉर्म खुलेगा, जिसमें कैंडिडेट का जो भी फर्स्ट नेम होगा डालेंगे, मिडिल नेम जो होगा डालेंगे, लास्ट नेम जो होगा डालेंगे, कैंडिडेट का जो ईमेल आईडी अवेलेबल है उसको डालेंगे, साथ ही जो मोबाइल नंबर अवेलेबल है उसको डालेंगे। डेट ऑफ बर्थ के लिए आपको कैलेंडर मिल जाता है, यहाँ से सबसे पहले अपना ईयर को चुने, जो मंथ है और जो डेट है उसको चुनेंगे। आधार नंबर है तो आप यहाँ पर डाल सकते हैं, अन्यथा इसको छोड़ सकते हैं। आप पासवर्ड आपको बनाना होगा। पासवर्ड बनाते समय ध्यान रखिए एक जो लेटर है बड़ा होना चाहिए, एक छोटा होना चाहिए, सिंबल होना चाहिए और नंबर होना चाहिए। इस प्रकार का पासवर्ड आपको बनाना है, उसी पासवर्ड को कंफर्म करना है और एक ऑप्शन मिलता है साइन अप का, जिस पर क्लिक करेंगे। करें यहाँ पे देखेंगे लिखा है कि प्लीज़ कंप्लीट your profile, तब जाकर आप अपने एप्लीकेशन को सबमिट करेंगे। यहाँ पे जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो आपका सबसे पहले पर्सनल इन्फॉर्मेशन, क्वालिफिकेशन, एड्रेस और यहाँ पे फ़ोटो अपलोड आपको करने की आवश्यकता है। जैसे पर्सनल डिटेल में देखेंगे आपका व्यक्तिगत जानकारी है जो कि आपको यहाँ पे देखने को मिलता है, जिसमें आपका नाम, पिताजी का नाम, माताजी का नाम, आपका जेंडर, जो भी आपका ब्लड ग्रुप है उसकी जानकारी देंगे। साथ ही आप किस कैटेगरी से आते हैं उसकी जानकारी आप देंगे। उसके बाद जन्म तिथि आपको देखने को मिलेगा। नीचे आपको स्क्रॉल करना है, यहाँ पे कुछ जानकारी है जो कि आपको मोबाइल नंबर, ईमेल आईडी है, आधार नंबर आपका जो भी होगा डालेंगे। उसके बाद आप आ जाएंगे एजुकेशनल डिटेल पे। टेंथ आपने जिस भी बोर्ड से पास आउट किया है उस बोर्ड को यहाँ से चुनेंगे। आप देखेंगे काफ़ी सारे बोर्ड का नाम है, आपका जो भी बोर्ड होगा उसी बोर्ड को यहाँ से चयन करेंगे। यहाँ पे आप देखेंगे मार्कशीट नंबर आपसे मांगा जाता है तो मार्कशीट आपके पास होगा तो देखिएगा मार्कशीट नंबर डालेंगे, परसेंटेज आपका जितना भी आया होगा वो डालेंगे और किस वर्ष आपने मैट्रिक उत्तीर्ण किया उसकी जानकारी आप यहाँ से बताएंगे। उसके बाद आपको क्या करना है, नीचे में एक ऑप्शन सेव का मिलता है, इस पर क्लिक करेंगे तो अब आपको रिडायरेक्ट करेगा अगले डिटेल पे। देखिए मार्कशीट में काफ़ी सारे स्टूडेंट का दिक्कत होता है तो यही आपका सीरियल नंबर होता है मार्कशीट में, ध्यान रखिएगा। अब एड्रेस में जैसा आपका जो भी एड्रेस है, विलेज, पोस्ट ऑफिस और जो भी पिन कोड है, जिला जो भी है और आज जो भी है उसकी जानकारी डालेंगे। फिर इसको आप सेव करेंगे। जैसे ही आप सेव करेंगे तो ये डिटेल भी आपका सेव होता है। आप डॉक्यूमेंट अपलोड में आएंगे जहाँ पर आपको फोटोग्राफ अपलोड करना है और सिग्नेचर अपलोड करना है, जिसका साइज पचास से सॉरी पंद्रह से पचास के भी होगा। फोटो जहाँ भी आपने रखा है उसको यहाँ से चुन लेंगे। उसके बाद सिग्नेचर को यहाँ से आप चुन लेंगे। फिर नीचे में ऑप्शन मिलता है अपलोड का, जिस पे क्लिक करेंगे तो ये फोटो सिग्नेचर आपका जो है अपलोड हो जाएगा। इस प्रकार उसका भी प्रीव्यू आपको देखने को मिलेगा। और यहाँ से इसको क्या करना है, आपको सेव कर देना है। सेव जैसे ही आप करते हैं तो यहाँ पे ऊपर में एक ऑप्शन मिलता है गो बैक का। उसके बाद जब रजिस्ट्रेशन पूरा हो जाएगा तो फिर आपको लॉगिन करने के लिए इसी Website पे आएंगे, एक ऑप्शन मिलता है साइन अप का, जिस पर क्लिक करेंगे। जो ईमेल आईडी आपने दिया था उस ईमेल आईडी को डालेंगे, जो पासवर्ड अभी आपने बनाया था उसको डालेंगे, इस कैप्चा कोड को डालेंगे और एक ऑप्शन लॉगिन का मिलता है जिस पर क्लिक करेंगे। उसके बाद लॉगिन होते हैं तो आपका नाम यहाँ पर देखने को मिलेगा। डायरेक्ट आप फिर से यहाँ पर अप्लाई वाले पे क्लिक करना है और जिस भी ट्रेड के लिए आपको चाहिए तो यहाँ से आप अपने अकॉर्डिंग जैसे स्टेट का चयन करेंगे और जो आपको सेंटर बनाए गए हैं आपके स्टेट के अकॉर्डिंग वहाँ को चुनेंगे और सर्च पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको ट्रेड देखने को मिलेगा और उसके लिए जो इनका बैच चलेगा उसका डेट भी अनाउंस कर दी गई। जैसे ये बैच जो स्टार्ट होगी 6 फरवरी 2023 से 25 फरवरी 2023 तक, यानी 18 दिनों का शॉर्ट टर्म ट्रेनिंग है, तो जिसको आप पूरा कर सकते हैं, जिसके लिए आप अप्लाई वाले पे क्लिक करेंगे तो इस प्रकार ये आपका आ जाएगा। और यहाँ पर एक ऑप्शन मिलता है सबमिट का, जिस पर क्लिक करेंगे। आपसे बोला जाएगा श्योर है आप सबमिट करना चाहते हैं, यहाँ पे ओके वाले पे क्लिक करेंगे। उसके बाद आपका जो फॉर्म है सक्सेसफुल सबमिट हो जाता है। फॉर्म सबमिट करने के बाद आगे की क्या प्रोसेस होती है आइए समझते हैं।
दोस्तों यह है कंप्लीट प्रोसेस था Rail Kaushal Vikas Yojana के लिए ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन करने का। रजिस्ट्रेशन करने के बाद आपका जब भी सिलेक्शन होता है तो आपका जो भी मेल है या जो भी मोबाइल है उस पर अलर्ट किया जाता है और उसके बाद आपको कुछ डॉक्यूमेंट को अपलोड करना पड़ता है। उसके बाद आपका ट्रेनिंग के लिए जो भी सेंटर बनाए जाते हैं उस सेंटर पर जाकर आपको ट्रेनिंग करनी होती है। ये पूरी इसकी प्रोसेस थी जिसके रिगार्डिंग हमने एक और video बनाया है जो आपके डाउट के रिगार्डिंग है, वो video आप देख सकते हैं, यहाँ पे मिल रहा होगा, जाकर ज़रूर देखिएगा। video देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।